नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mahadev Yogi पर। गैस की समस्या में आज हम विस्तार से बात करेंगे। सिम्टम यानी कि लक्षण, कॉज कारण क्या है, योगासन कौन से करने चाहिए, प्राणायाम कौन सा करना चाहिए, आहार में क्या लेना है, शाक सब्जी में क्या लेना है, फलों में क्या लेना है, अपथ्य क्या है, पथ्य क्या है और अंत में चिकित्सा कौन सी करनी है, इन सब के बारे में डिटेल्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। गैस की बीमारी के लक्षण के बारे में अगर हम बात करेंगे तो खाना खाने के बाद डकार आना, खट्टी डकार आना, पेट फुला फुला सा रहना, जब खाना पच रहा हो उस समय में गैस बनना, बहुत ज़्यादा मात्रा में गैस बनना, बार बार पाद आना, गैस की वजह से चेस्ट में पेन होना, खाने के प्रति अरुचि रहना, मुंह का स्वाद बिगड़ना, जीभ पे सफ़ेद मैल की एक परत जम जाना, ये जो सारे लक्षण हैं वो गैस की बीमारी के लक्षण हैं। गैस की समस्या के कारण के बारे में जब हम बात करते हैं तो मेन कारणों में आता है कि आपका आमाशय, लीवर वीक होना, जिसकी वजह से जो डाइजेस्टिव एंजाइम है उसका सिक्रेशन प्रॉपर तरीके से होता नहीं है और जो भी आप खाते हैं वो ठीक से पचता नहीं है, वो खाना सड़ जाता है, जिसकी वजह से गैस बन जाती है। इसके अलावा आपका पेट ठीक तरह से साफ नहीं होता, कॉन्स्टिपेशन रहता है, या आपका खाना पीना इस प्रकार का है जो गलत मेल वाला आप खाना खाते हैं, जो खाना आपके शरीर को सूट नहीं करता ऐसा खाना खाते हैं और ठूस ठूस के खाते हैं, बेवक्त खाते हैं, बार बार खाते हैं, ऐसे समय में भी गैस होने की समस्या हो जाती है। इसके अलावा मेटाबॉलिज्म या तो बहुत स्लो रहता है, इसकी वजह से भी गैस की समस्या हो जाती है। आपकी फिजिकल एक्टिविटी बिल्कुल नहीं होती, इसकी वजह से भी गैस की समस्या हो जाती है। मेन कारण में और आता है कि आपके जो नाभि है वो कभी-कभार डिस्प्लेस हो जाती है, एक साइड में खिसक जाती है, जिसकी वजह से भी आपका पेट जो है वो अपसेट रहता है, खाया हुआ ठीक से पचता नहीं और बहुत ज़्यादा मात्रा में गैस बन जाती है। तो आपको इन सारे कारणों को पहले तो देखकर इसको दूर करना पड़ेगा। अगर बात करें गैस की समस्या में हमें कौन-कौन से आसन करने चाहिए, तो आपको उत्तान पाद आसन करना चाहिए, जिसको नौकासन भी कहते हैं, नौकासन करना चाहिए, हलासन करना चाहिए, सर्वांगासन करना चाहिए, पवन मुक्तासन बेस्ट होता है गैस की समस्या में, जिसके नाम में है पवन मतलब हवा, मुक्त मतलब रिमूव करना, तो गैस को रिमूव करने के लिए पवन मुक्तासन करना चाहिए। धनुरासन करना चाहिए, आपको भुजंगासन करना चाहिए, मत्स्यासन करना चाहिए, वक्रासन, पश्चिमोत्तानासन, तो ये जो आसन है इनका अभ्यास आपको करना चाहिए ताकि गैस की जो समस्या है वह ठीक हो जाए।
गैस की समस्या में प्राणायाम की अगर बात करें तो आपको सूर्यभेदी प्राणायाम करना चाहिए। गैस की समस्या में सूर्यभेदी प्राणायाम काफ़ी इफेक्टिव होता है। इसके अलावा आपको बाह्य कुंभक का भी अभ्यास करना चाहिए और आपको कपालभाति भी करनी चाहिए। कपालभाति भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है गैस की समस्या में। शाक सब्जी में आपको गाजर, मूली, टिंडा, तोरई, परवल, मेथी की सब्जी, ऐसे जो सब्जियां हैं ये सारी सब्जियां आपको खानी चाहिए। लेकिन याद रखें कि मूली अगर सुबह खाते हैं तो वो ठीक है, लेकिन अगर शाम को खाते हैं तो वही उल्टा काम करेगी, आपको गैस ज़्यादा बनाएगी। तो मूली सुबह ही खाया कीजिए। गैस की समस्या में अगर हम फलों की बात करें तो संतरा, मौसमी, पपीता, अंगूर, अमरूद, सेब, जिनमें फाइबर की मात्रा ज़्यादा रहती है, ऐसे सारे फल आपको खाने चाहिए। भोजन में आपको चोकर के आटे वाली रोटी खानी चाहिए और चावल कम खाने चाहिए या कुछ दिनों तक नहीं खाने चाहिए। इसके अलावा उपवास और रस आहार का भी आप उपयोग कर सकते हैं। अपथ्य की बात करें यानी कि आपको कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए, उसमें दालें, खास करके उड़द की दाल, मूंग की चल जाएगी, मूंग की छोड़ के जो बाकी दाल है वो उनको टालना है। उड़द की तो बिल्कुल नहीं खानी है। इसके अलावा फूल गोभी, आलू, तले भुने चीज़ें, ज़्यादा मिर्च मसाले वाली चीज़ें, गरिष्ठ भोजन, ठंडा पानी, मांसाहार, ये सारी चीज़ें आपको टालनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। अगर हम चिकित्सा की बात करें तो आपको क्या करना है, सुबह सुबह नींबू का पानी पीना है, एनिमा लेना है। इसके अलावा लंच के बाद अजवाइन और काला नमक खाना है। खाना खाने के बाद इलायची, सौंफ, जो पाचक चीज़ें हैं, ऐसे कोई ना कोई चीज़ आपको खानी है। इसके अलावा आपको पेट की कोई मूवमेंट हो जाए ऐसी एक्सरसाइज रोज़ करनी है। सुबह टॉयलेट जाने से पहले एक से दो ग्लास कोसा पानी पीकर पवन मुक्तासन करना है। पानी पीते समय कागासन में बैठना है, उसके बाद पवन मुक्तासन करना है। आप मरकटासन भी कर सकते हैं और दोनों ना कर पाए तो पाँच दस मिनट टहल सकते हैं इधर उधर गर्म पानी पी के, उसके बाद ही टॉयलेट जाइए तो जो आपका पेट है वो पूरी तरह से साफ़ हो जाएगा और गैस की समस्या ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी गैस की समस्या के बारे में। इसी प्रकार से और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।